और सर consistency कहीं बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर था मेरी प्रिपरेशन में।
हम्म।
अ, मतलब अ, मैंने दिवाली, होली, कोई भी त्यौहार, किसी का बर्थडे मैं अपने 10-11 घंटे पक्का पढ़ा हूँ। So hey guys, this is Vaibhav, a first year MBBS student at VMMC and Safdarjung Hospital, Delhi. So आज बात करेंगे consistency को लेकर। देखो, मैं ना कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पर्सन नहीं हूँ, बट फिर भी अगर मैं यहाँ तक आ पाया, वो भी अपनी इलेवेंथ ख़राब होने के बाद भी, तो just because of this consistency. और ना सिर्फ मैं, अगर कोई भी बंदा आज एक बढ़िया रैंक फोड़ के एम्स में या और किसी बढ़िया मेडिकल कॉलेज में अपनी एमबीबीएस कर रहा है, तो just because of this consistency सब में तुम्हें ये चीज़ कॉमन मिलेगी। बट जितनी इंपॉर्टेंट ये खुद है, उससे कई गुना ज़्यादा मुश्किल होता है इसको मेंटेन कर पाना। तो ये वीडियो उसी के लिए होने वाली है। मैं तुम्हें कुछ रूल्स बताऊंगा, तुम्हें बस उसे दिल से फॉलो करना है। और अभी कुछ भी कमेंट्स में मत लिखना। 21 दिन बाद मुझे कमेंट्स की बौछार चाहिए जिसमें तुम लिख रहे हो कि हाँ मैंने चैलेंज एक्सेप्ट किया और उसको कंप्लीट किया। और चैलेंज क्या है? चैलेंज है कि तुम्हें इन सारे रूल्स को हर दिन फॉलो करना है, ठीक है। So let's begin. Rule number one है, तुम्हें एक दिन पहले ही अपने सारे गोल्स लिख लेने हैं अगले दिन के लिए। इससे क्या होगा, तुम मोटिवेटेड रहोगे और अपने दिन का जो शुरुआती टाइम है उसको वेस्ट नहीं करोगे। रूल नंबर टू है गोल्डन आवर रूल। अब दिन का जो पहला घंटा होता है वो बहुत स्पेशल होता है। इसको तुम्हें पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पे इन्वेस्ट करना है। इससे तुम्हें दो फायदे होंगे। पहला कि मान लो तुम्हारा टारगेट 12 घंटे पढ़ने का है और एक घंटा जब तुम इतनी आसानी से निकाल चुके होगे तो तुम्हें जो बाकी का जो अपना टारगेट है वो बहुत छोटा लगने लगेगा। और दूसरा ये कि इससे जो कॉन्फिडेंस आता है वो बिल्कुल नेक्स्ट लेवल होता है और यही कॉन्फिडेंस तुम्हें पूरा दिन पढ़ने को मोटिवेट करता है। रूल नंबर थ्री है, तुम्हें अपने आप को रिवॉर्ड देना है जब तुम अपने टास्क पूरे करो। जैसे तुम्हें बहुत मन हो रहा है सोशल मीडिया चलाने का, तो तुम्हें एक टफ डिसीजन लेना पड़ेगा कि अगर आज मैं 12 घंटे पढ़ूंगा तभी मैं सोशल मीडिया चलाऊंगा, नहीं तो नहीं। अब जो ये नहीं तो नहीं होता है ना, ये बहुत काम की चीज़ है। ये तुम्हें तब हेल्प करेगा जब तुम्हें लग रहा होगा कि यार आज तो नहीं हो पाएंगे 12 घंटे, आज मैं नहीं पढ़ पाऊंगा, तब ये तुम्हें पढ़ाई के लिए पुश करेगा। रूल नंबर फोर है पोमोडोरो टेक्निक या फिर फोकस स्प्रिंट्स मेथड। देखो, तुम्हें 50 मिनट का स्लॉट बनाना है पढ़ाई का और उसके बाद 10 मिनट का ब्रेक रखना है। अब इस 10 मिनट के ब्रेक में तुम हाई डोपामीन वाली जो चीज़ें होती हैं उनको अवॉइड करना, जैसे सोशल मीडिया चलाना या मैच देखना, ताकि तुम्हारा ये 10 मिनट का ब्रेक बढ़ के आधा या एक घंटे का ना हो जाए।
तुम इसमें ऐसी एक्टिविटीज़ कर सकते हो जो तुम्हारे माइंड को रिलैक्स करे, थोड़ी बहुत एक्सरसाइज कर सकते हो जिससे तुम्हारा ब्लड, ब्लड फ्लो सही हो और दिमाग अच्छे से काम करे। रूल नंबर फाइव है अवॉइड फैप एंड पॉर्न। देखो, मैं बस इतना कहना चाहूँगा, no history can be created while running behind the other gender and satisfying your genitals. ये सिर्फ तुम्हारी एनर्जी वेस्ट करेगा और तुम्हें गिल्ट प्रोवाइड करेगा। और अगर नशा करना ही चाहते हो तो कोई बड़ा नशा करो, ये छोटे मोटे नशे में कुछ नहीं रखा है। बड़ा नशा जैसे पर्पस का नशा, गोल का नशा, ये नशे करो। Rule number six and most important rule है, be honest to yourself and keep patience. देखो, इन सब के बाद भी ना कई दिन ऐसे होंगे कि तुम उतना अच्छा परफॉर्म नहीं करोगे, तुम बारह घंटे के सिर्फ चार घंटे ही पढ़ पाओगे। ये सबके साथ होता है। बट दिक्कत कहाँ है ना, दिक्कत है कि हम अपनी गलतियाँ दूसरों पे डाल देते हैं। आज पढ़ा क्यों नहीं? क्योंकि रिलेटिव्स आए हुए थे या घर में किसी का बर्थडे था। एक बार खुद सोच के देखो कि क्या किसी रिलेटिव के कारण या किसी के बर्थडे के कारण तुम अपनी ज़िंदगी उसके लिए दांव पे लगा सकते हो। बर्थडे तो देखो हर साल आएगा, बट क्या तुम हर साल neet देना चाहते हो? नहीं ना। अपने आप से ऑनेस्ट रहो और अपनी गलती को एक्सेप्ट करो और जो गिल्ट आएगा उसको अपने अगले दिन को बेटर करने पे लगाओ। और एक मिथ जो रहता है कि आज मज़े नहीं करेंगे तो कब करेंगे, ये मेरे साथ भी रहता था, लेकिन इसका सॉल्यूशन बस यही है, तुम्हें खुद से सवाल पूछना है कि जिस दिन मेरी लाइफ का आखिरी दिन हो, मेरी लाइफ की समरी देखी जा रही हो, तो मैं क्या ये बताना चाहूँगा कि मैंने तो बस इस पूरी ज़िंदगी मज़े ही किया और कुछ नहीं किया? नहीं ना। ये सिर्फ हिंड्रेंस क्रिएट कर रहे हैं तुम्हारे लिए, ताकि तुम अपना गोल ना अचीव कर सको। अपने लाइफ का एक गोल रखो, पर्पस रखो, ताकि जिस दिन वो आखिरी समरी वाला दिन हो ना, तो तुम उस दिन चौड़ से ये बता पाओ कि हाँ मैं ये करना चाहता था और मैंने ये अचीव कर लिया है। और मज़े करने ही हैं तो सही टाइम पे करो, यानी कॉलेज में आके, उससे तुम्हें कोई रिग्रेट भी नहीं रहेगा और तुम कुछ अचीव भी कर चुके होगे। सो, यही थे कुछ रूल्स जिन्हें तुम्हें फॉलो करना है और मैं इक्कीस दिन बाद इंतज़ार करूँगा तुम लोगों के कमेंट्स का। और आई होप तुम्हें इस वीडियो से डायरेक्शन और मोटिवेशन मिला होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.